Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं मर्जी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं बीएड को लेकर। जैसा आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया कि आज क्लियर हो जाएगा बी कि बीएड प्राइमरी में रहेगा या फिर नहीं रहेगा। ये जो आपका केस है प्रतीक मिश्रा बनाम उत्तर प्रदेश राज्य सरकार, आपको पता है कि प्रतीक मिश्रा के द्वारा जो है UPTET 2021 के रिजल्ट पर बीएड वालों का जो है वो रोक लगाने के लिए इलाहाबाद हाईकोर्ट में जो है वो केस किया गया था। फिर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जो है वो प्रतीक मिश्रा के मतलब केस को देखते हुए और राजस्थान हाईकोर्ट का जो है उसमें हवाला दिया गया था कि बीएड वालों को जो है प्राइमरी में शामिल न किया जाए, इसलिए जो है बीएड वालों का UPTET 2021 का रिजल्ट जो है प्राइमरी का रोका जाए। फिर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने वहीं करता है और फिर जो है इसकी अगली सुनवाई आज देता है, मतलब 14 जुलाई 2022, मतलब आज जो है आज आपकी इसकी सुनवाई है। और इस सुनवाई में खास ये है कि ये जो सुनवाई होगी इसमें जो है NCTE अपना रिपोर्ट सौंपेगी कि हम बीएड को जो है वो प्राइमरी में एलिजिबल लेंगे, मतलब प्राइमरी में बीएड वालों को शामिल करेंगे या फिर नहीं शामिल करेंगे। तो यहाँ से जो है आज आपका स्पष्ट हो जाएगा। बल्कि यहाँ पर UP, हालांकि केस तो आपका UP में है, लेकिन ये जो है वो आपके हर एक स्टेट में जो है फाइनल डिसीजन होंगे, क्योंकि यहाँ पर NCTE को जो है वो अपना रिपोर्ट सौंपना है कि हम बीएड को प्राइमरी में एलिजिबल करेंगे या फिर हम बीएड को जो है प्राइमरी में एलिजिबल नहीं करेंगे। तो इसके संबंध में जो है आज आपका 14 जुलाई, मतलब आज आपका सुनवाई हो सकता है कि देर शाम तक सुनवाई हो या फिर कल जो है वो आपको मतलब ये क्या सुनवाई होता है, कल जो है फाइनल डिसीजन देखने को मिले या फिर आज ही जो है वो आपको डिसीजन देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर बता दें कि आज जो है इसकी सुनवाई होने वाला है कि बीएड जो है प्राइमरी में शामिल होगा या फिर नहीं होगा। फिर उसी के बाद जो है वो आपका UPTET के सर्टिफिकेट पर भी जो है वो आपका फाइनल हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि UPTET 2021 का रिजल्ट जो ओरिजिनल रिजल्ट मिलता है, जिसको आप डायरेक्ट से लाते हैं जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान से, तो इस पर भी इलाहाबाद हाईकोर्ट ने रोक लगा दिया था कि जब तक फाइनल डिसीजन नहीं होता है तब तक जो है वो सर्टिफिकेट UPTET का किसी का भी जारी जो है वो न किया जाए। तो थोड़ा सा हम इस केस के बारे में जो है वो देख लें। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर जो कि पहले बताया गया था कि मामले की अगली सुनवाई जो है 14 जुलाई 2022 को होगी कि बीएड प्राइमरी में शामिल रहेगा या फिर बीएड जो है प्राइमरी में शामिल नहीं रहेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 14 जुलाई 2022, मतलब आज ही जो है इसकी सुनवाई होने वाला है। फिर उसके बाद जो है UPTET का रिजल्ट भी जारी हो जाएगा। फिर उसके बाद NCTE का जो कुछ भी फैसला होता है, आपको पता है कि NCTE का फैसला जो है वो आपके भारत के हर एक स्टेट में जो है वो लागू होता है, तो ये जो वो जो है वहाँ पर डिस्कस हो जाएगा। इसके पहले यहाँ पर क्या है कि जो UP में इलाहाबाद हाईकोर्ट में केस हुआ था, इलाहाबाद में UP का मतलब हाई कोर्ट में केस हुआ था, तो इस केस में जो है वो राजस्थान हाई कोर्ट को हाई कोर्ट का जो है वो हवाला दिया गया था कि आपको पता है कि राजस्थान हाई कोर्ट में जो है वो बीएड वाले जो है वो प्राइमरी में मतलब कक्षा 1 से 5 तक के लिए जो है वो एलिजिबल नहीं है। आपको पता है कि राजस्थान हाई कोर्ट ने जो है बीएड को प्राइमरी में असंवैधानिक मानते हुए जो है उनको प्राइमरी से मतलब जो प्राइमरी में के टीचर तो टीचर होते हैं राजस्थान के, उसमें जो है रीट लेवल 1 से जो है वो बाहर कर दिया था। तो आपको पता है कि फिर उसके बाद जो है ये लोग सुप्रीम कोर्ट में भी गए थे। तो सुप्रीम कोर्ट क्या हुआ था कि राजस्थान हाई कोर्ट का जो फैसला था वही फैसला सुनाया, मतलब उनका फैसला उसी तरीके से रखा। और एक तरीके से आप समझ सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट से भी जो है वो बीएड वालों को जो है कोई भी राहत नहीं मिला था। तो थोड़ा सा राजस्थान हाई कोर्ट का क्या केस था उसको भी जो है यहाँ पर हम थोड़ा सा देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर बताया गया कि 9 लाख बीएड डिग्री धारक की बीएड डिग्री धारक जो है वो रीट लेवल 1 से जो है वो बाहर हो गया। रीट लेवल 1 का मतलब होता है प्राथमिक, मतलब PRT, प्राइमरी टीचर।
और फिर यहाँ पर देख सकते हैं सुप्रीम कोर्ट का जो है वो आपका फैसला है, मतलब सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। तो हमने बताया कि जो राजस्थान हाई कोर्ट का फैसला था उसी फैसले को जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने माना था कि हाँ राजस्थान हाई कोर्ट का जो फैसला है वो जो है वो सही है। और यहाँ पर जो है पदों की नियुक्तियों के लिए जो है वो यहाँ पर रास्ता साफ हो गया था। ये राजस्थान का मामला है। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जो राजस्थान सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया था कि राजस्थान हाई कोर्ट का फैसला जो है बरकरार रखा। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो राजस्थान हाई कोर्ट का जो भी फैसला था, जो कि राजस्थान हाई कोर्ट ने अपना फैसला दिया था कि बीएड को जो है वो हम REET लेवल वन मतलब राजस्थान में प्राइमरी टीचर में जो है वो शामिल नहीं करेंगे और हम बीएड को जो है प्राइमरी से बाहर करते हैं। तो ये जो था आपका राजस्थान हाई कोर्ट का फैसला था, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं बीएसटीसी जिसे हम बीटीसी या फिर डीएलएड आप नॉर्मल तरीके से कह कह सकते हैं, basic school teaching certificate BEd विवाद से जुड़े केस में जो है सुप्रीम कोर्ट ने बीएसटीसी अभ्यर्थियों और राजस्थान सरकार को बड़ी राहत दी है। कोर्ट ने राजस्थान हाई कोर्ट के आदेश को बरकरार रखा, साथ ही कोर्ट ने बीएड डिग्री धारक बीएड डिग्री धारकों को जो है वो राहत देने से इनकार कर दिया। इनकी संख्या करीबन नौ लाख है। REET table REET table one में जो है जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं, जिसे आप बीएसटीसी या फिर बीटीसी अभ्यर्थियों को जो है वो हक मिलेगा, इनकी लगभग सात लाख संख्या। मतलब यहाँ पर बताया गया है कि जो बीएड के कैंडिडेट हैं वो जो हैं वो टोट लगभग जो है वो नौ लाख बीएड वाले हैं और यहाँ पर सात लाख जो है वो डीएलएड डीएलएड कह सकते हैं या फिर बीएसटीसी या फिर बीटीसी जो है आप इन्हें कह सकते हैं। तो यहाँ पर जो है उसी के बारे में बताया है कि राजस्थान हाई कोर्ट का जो फैसला था उसको बीएड वाले जो है सुप्रीम कोर्ट में ले जाकर चुनौती दिए थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है राजस्थान हाई कोर्ट का जो फैसला था उसी को रखा और जो बीटीसी डीएलएड वाले कैंडिडेट थे उनके ही पक्ष में फैसला सुनाया और कहीं ना कहीं बीएसटीसी वालों को मतलब बीटीसी वालों को राहत दिए और डीएलएड बीएड वाले जो हैं उन लोगों को राहत नहीं मिल पाया। यहाँ पर देखिए विवाद कहाँ से हुआ, विवाद कहाँ से होता है तो आपको पता है कि NCTE से जो है वो विवाद हुआ था। NCTE ने क्या किया था कि 2018 में जो है यहाँ पर बताया गया कि इस मामले में NCTE ने साल 2018 में एक नोटिफिकेशन जारी कर जारी कर बीएड डिग्री धारकों को जो है वो REET लेवल वन में योग्य माना था। साथ ही NCTE ने यह भी माना था कि अगर बीएड डिग्री धारी जो हैं वो परीक्षा पास होते हैं तो उन्हें इस लेवल के लिए जो है वो नियुक्ति करने के लिए छः महीने का जो है वो ब्रिज कोर्स करना पड़ेगा। आपको पता है कि ब्रिज कोर्स क्या होता है। फिर उसके बाद जो है NCTE ने इस नोटिफिकेशन और बीएड डिग्री धारकों को राजस्थान हाईकोर्ट में चुनौती दी थी। मतलब जो राजस्थान हाईकोर्ट ने जो है जो राजस्थान हाईकोर्ट में चुनौती दिया गया था तो NCTE का जो आदेश था 2018 में जो NCTE ने शामिल किया था कि बीएड डिग्री धारक मतलब जिनके पास बीएड है वो भी जो है प्राइमरी में टीचर बन सकते हैं, लेकिन उनको जो है छः महीने का ब्रिज कोर्स करना पड़ेगा। तो इसी ब्रिज कोर्स को लेकर जो है और जो NCTE का फैसला था इसी को लेकर जो है वो राजस्थान के डीएलएड कैंडिडेट जो है हाईकोर्ट में चुनौती दिए थे। फिर डीएलएड के पक्ष में जो है राजस्थान हाईकोर्ट ने जो है वो अपना फैसला सुनाया। फिर उसके बाद बीएड वालों को जो है वो प्राइमरी से बाहर कर लिया। फिर उसके बाद हर एक स्टेट में विवाद होता गया। फिर वहीं जो आपका विवाद था वो जो है आपके इलाहाबाद UP मतलब उत्तर प्रदेश में हाई कोर्ट में जो है मामला फंसा और फिर उसके बाद जो है हाई कोर्ट ने जो है वो NCTE को जो है वो तलब कर लिया और NCTE का जो सुनवाई है NCTE अपना रिपोर्ट सौंपेगी। आज अपना रिपोर्ट जो है वो सौंपेगी, जो कि चौदह जुलाई आज ही है। आज जो है आपका NCTE अपना रिपोर्ट सौंपेगी कि हम बीएड वालों को जो है वो प्राइमरी में मतलब प्राइमरी में शामिल करते हैं या फिर प्राइमरी में शामिल नहीं करते हैं। तो आज आपका फाइनल हो जाएगा। देखिए अब यहाँ पर क्या है कि फाइनल डिसीजन क्या होगा, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि नहीं उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार है तो बीएड को कोई दिक्कत नहीं होगा। तो देखिए ये मतलब सबके सोचने की बात है, सबकी अलग अलग बात है। अब देखिए कोर्ट का जो फैसला होता है उसका मतलब आने का जो है वेट ही करना पड़ेगा, उसके बाद ही जो है आपका कंफर्म होगा। लेकिन यहाँ पर ये भी आप समझिए कि जो राजस्थान हाई कोर्ट ने जो है वो फैसला अपना दिया था कि हम जो है वो बीएड को प्राइमरी से बाहर कर देते हैं, तो कहीं ना कहीं राजस्थान हाई कोर्ट भी जो है इसी तरीके से फैसला नहीं दिया होगा, कुछ सोच समझ कर ही जो है वो राजस्थान हाई कोर्ट ने भी अपना फैसला दिया था। तो इसलिए जो है ये फैसला क्या होता है थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। हो सकता है कि आज शाम तक जो है वो आपको कन्फर्म हो जाए कि NCTE अपना रिपोर्ट में क्या सौंपती है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि NCTE अपनी नहीं शामिल होती है, डेट आगे मिल जाता है, या फिर क्या होता है। लेकिन ज़्यादातर चांस यही है कि NCTE अपना आज रिपोर्ट सौंप देगी, भले ही थोड़ा सा पेंडिंग हो या फिर आगे का मामला हो। लेकिन कहीं ना कहीं आपको पता है कि UPTET का सर्टिफिकेट भी रोका गया है, तो आपको पता है ये भी थोड़ा सा मतलब कहीं ना कहीं कोर्ट के ऊपर भी दबाव है कि हम इतने दिन से UPTET का सर्टिफिकेट रोके हैं, तो इसलिए जो है वो कोर्ट का भी दबाव रहेगा कि NCTE यदि आज अपना डेट नहीं लगाती है, अपना रिपोर्ट नहीं सौंपती है, तो जल्द जो है उसको सौंपने के लिए टाइम मिलेगा। लेकिन ज़्यादातर चांस यही है कि आज ही जो है अपना NCTE अपना रिपोर्ट जो है वो सौंपे कि हम बीएड वालों को प्राइमरी में एलिजिबल करते हैं या फिर हम प्राइमरी में एलिजिबल नहीं करते हैं। जिस तरीके से राजस्थान हाई कोर्ट का मतलब डिसीजन था उसी डिसीजन को जो है वो हम मानते हैं। तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा NCTE को भी जो है वो इस तरीके का डिसीजन लेने में जो है वो थोड़ा सा मतलब एक तरीके से टफ लगेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं राजस्थान हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया था, फिर हाई कोर्ट के जो फैसले थे उसको सुप्रीम कोर्ट भी चुनौती दिया गया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है वो राजस्थान हाई कोर्ट के फैसले को ही मतलब सही माना था। तो इसलिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। हो सकता है कि आज शाम तक जो है आपको फाइनल डिसीजन मिले, या फिर आज शाम तक यदि फाइनल हो जाता है तो कल सुबह तक जो है वो आपके कोर्ट के ऑर्डर या फिर जो कुछ भी डिसीजन होते हैं वो जो है वो आपको देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपके BSTC और बीएड राजस्थान में, UP में और कहीं ना कहीं हर एक स्टेट में आपका मामला फंस रहा है। अभी हमने कल ही जो है वो डिस्कस किया था MPTT वर्ग तीन, मतलब मध्य प्रदेश में प्राइमरी टीचर के भी मामले में जो है वो बीएड का विवाद हो गया है। वहीं राजस्थान और UP हाई कोर्ट का जो फैसला था उसी को लेकर मध्य प्रदेश में भी जो है वो केस किया गया है। तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं NCTE के फैसले को जो है हर एक स्टेट के कैंडिडेट जो है वेट कर रहे हैं और कहीं ना कहीं NCTE का फैसला जो है वो हर एक स्टेट में लागू होता है, तो इसलिए थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। बाकी जो कोई भी अपडेट वगैरह होता है तो हम शेयर कर देंगे। अभी तक आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless you all, thank you.